बता देते हैं, यूपी के नोएडा में पुलिस को बड़ी सफलता मिली है। इंटरनेशनल कॉल सेंटर का भंडाफोड़ किया गया है। कॉल सेंटर से 46 युवक, 38 युवतियाँ गिरफ्तार किए गए हैं। 150 कंप्यूटर और 20 लाख रुपए कैश बरामद किए गए हैं। गिफ्ट कार्ड और क्रिप्टो करेंसी के नाम से ठगी किया करते थे। अरबों रुपए की ठगी करने का आरोप लगा है। कॉल सेंटर पर थाना फेज वन पुलिस ने यह बड़ी कार्रवाई की है। कॉल सेंटर से कैसे ठगी होती थी, देखिए ये हम आपको समझाते हैं किस तरीके से कॉल सेंटर के जरिए ठगी ये लोग किया करते थे। पहले वेबसाइट के जरिए यूएस नागरिकों का डेटा हासिल करते थे, फिर वीसी डायलर के जरिए लोगों को फोन करते थे। कॉलर खुद को अमेरिका के एसएस एडमिनिस्ट्रेटेड बताते थे, फिर एसएसएन नंबर की गलत इस्तेमाल का आरोप लगाते थे। एसएसएन नंबर का मतलब सोशल सिक्योरिटी नंबर होता है। यह अमेरिकी लोगों का पहचान पत्र है, जैसे भारत में आधार नंबर है। Caller social security number block करने का भय दिखाते थे, उसके बाद उनसे 200 से 500 डॉलर मांगते थे। मना करने पर नंबर सस्पेंड करने या फिर अरेस्ट वारंट का खौफ दिखाते थे। फिर आरोपी उनसे प्ले स्टोर कार्ड खरीदने के लिए कहते थे। कार्ड को खरीदने के बाद इसे स्क्रैच करके 16 डिजिट का नंबर पूछते थे। इस नंबर को चीन, यूएसए में बैठे अपने लोगों के पास भेजते थे। फिर चीन, यूएसए और दुबई में बैठे इनके लोग कैश करा लेते थे। उन्हीं के माध्यम से हवाला के जरिए ये पैसा भारत पहुँचता था। देखिए कितना बड़ा ये स्कैम था जो कि हम आपको बता रहे हैं। इंटरनेशनल कॉल सेंटर के जरिए कितना बड़ा स्कैम किया जा रहा था, उसका भंडाफोड़ हुआ है। 46 युवक, 38 युवतियाँ यहाँ से गिरफ्तार हुए हैं। 150 कंप्यूटर, 20 लाख से ज्यादा रुपए कैश बरामद किए गए हैं। गिफ्ट कार्ड और क्रिप्टो करेंसी को लेकर ठगी।
पुलिस को एक बड़ी कामयाबी मिली है। सेक्टर छः में फर्जी तरीके से कॉल सेंटर चल रहा था। इसी कंपनी के बाहर में हम खड़े हैं। इस कंपनी के सेकंड फ्लोर पर फर्जी तरीके से कॉल सेंटर चल रहा था। अमेरिकी नागरिकों को यहाँ से कॉल किया जाता था और मार्शल, अमेरिकी मार्शल बता करके उनको कॉल किया जाता था और बताया जाता था कि आपके पास हमें एक गाड़ी मिली है, उसमें आपका नाम आ रहा है और उस गाड़ी से ड्रग सप्लाई किया किया जाता था। इन सब चीज़ों का तर्क दे करके उनसे पैसे की मांग की जा, जाती थी और साथ ही साथ उस चीज़ को पूरा सेटलमेंट किया जाता था। सेटलमेंट करने के दौरान जो पैसे लिए जाते थे वो क्रिप्टो करेंसी के रूप में माध्यम से लिए जाते थे और उसके बाद में पूरी ठगी किया जाता था। लगातार अगर बात करी जाए तो बताया जा रहा है कि पिछले कई समय से जो है यहाँ पर फर्जी तरीके से कॉल सेंटर चलाया जा रहा था। इसमें दो लोग जो मुख्य है वो अभी तक बताया जा रहा है कि गिरफ्तार हो गए हैं। फिलहाल तीन बजे इसकी प्रेस कॉन्फ्रेंस रखी गई है। सारी चीज़ें उसमें बताई जाएगी। डेढ़ सौ से ज़्यादा जो है कंप्यूटर बरामद हुए हैं, कई सारे मोबाइल और डॉक्यूमेंट जो है यहाँ से बरामद किए गए हैं। नोएडा से विनायक गुप्ता, Network10।
इंटरनेशनल कॉल सेंटर का भंडाफोड़ किया गया है। नोएडा का ये पूरा मामला है जहां पर बड़ा भंडाफोड़, छियालीस युवक अड़तीस युवतियां गिरफ्तार किए गए हैं। बहुत बड़ा भंडाफोड़ किया गया है। 150 कंप्यूटर, 20 लाख से ज्यादा रुपए कैश बरामद किए गए हैं। गिफ्ट कार्ड और क्रिप्टो करेंसी के नाम पर ये ठगी की जाती थी। बहुत समय से ये चल रहा था। अरबों रुपए की ठगी का आरोप यहां पर लगाया गया है। नोएडा पुलिस को बड़ी सफलता मिली है। इस खुलासे के बाद इसको बड़ी सफलता के तौर पर देखा जा रहा है। बहुत सारे लोग इसमें शामिल थे जो कि लोगों से ठगी किया करते थे। किस तरीके से ठगी किया करते थे, देखिए बहुत कुछ इसमें है। इसमें छियालीस युवक और अड़तीस युवतियां हैं, ये सभी इसमें शामिल थे। हालांकि अब तो उनकी गिरफ्तारी हो गई है, लेकिन गिरफ्तारी के बाद उन लोगों से जो पूछताछ की जा रही है, तमाम ऐसे खुलासे जो कि सामने आ रहे हैं, किस तरीके से काम करते थे, कैसे लोगों का डेटा हासिल किया करते थे, उनकी पूरी जानकारी लेते थे। आधार कार्ड की जानकारी, जिस तरीके से आधार कार्ड इंडिया में चलता है, ठीक वैसे ही पूरी जानकारी अमेरिका के लोगों से, अन्य देशों के लोगों से ठगी किया करते थे। ये सभी लोग इसमें युवक और युवतियां इसमें शामिल थे। किस तरीके से उनको ठगते थे, पूरा डेटा निकाल लेना, फोन की पूरी जानकारी निकालना, अकाउंट की पूरी डिटेल मांगना, ये सब काम था इन लोगों का। अरबों रुपए का घोटाला बताया जा रहा है, अरबों रुपए की ठगी बताई जा रही है। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि इनकी ठगी का शिकार हुए हैं। कॉल सेंटर से देखिए किस तरीके से ठगी होती है। वीसी डॉलर के जरिए लोगों को फोन करते हैं। ये ठगी का तरीका हम आपको बता रहे हैं। इस तरीके से यहाँ पर ठगी की जाती है कॉल सेंटर के जरिए, क्योंकि कॉलर खुद को अमेरिका के एसएस बताते हैं, उसी नंबर से कॉल करते हैं। फिर एसएसएन नंबर की जो गलत इस्तेमाल का आरोप भी लगाया गया, उसी नंबर का गलत इस्तेमाल हुआ, मैसेज भी उसके जरिए भेजा जाता है। यह अमेरिकी लोगों का पहचान पत्र होता है जिसको भारत में आधार कार्ड कहते हैं, और उस पहचान पत्र की पूरी जानकारी ले ली जाती है। सोशल सिक्योरिटी नंबर इसको कहा जाता है, जिसको एसएसएन बोला जा रहा है। Caller social security number block करने का भय भी दिखाते थे, लोग इससे डर जाते थे। इसके बाद उनसे 200 से 50, 200 से 500 डॉलर मांगते थे। मना करने पर नंबर सस्पेंड करने का या फिर अरेस्ट वारंट का भी खौफ दिखाते थे। नंबर सस्पेंड अगर किसी के पहचान पत्र का भी होगा तो जाहिर सी बात है लोगों को डर लगेगा, क्योंकि उससे सब कुछ जुड़ा होता है। पहचान पत्र से सारे डॉक्यूमेंट्स जुड़े होते हैं, हर जानकारी उसमें होती है, मोबाइल नंबर उससे अटैच होता है, बहुत सारे डॉक्यूमेंट, तो किसी को भी डर लगेगा और ये पैसे देने को तैयार हो जाते थे। बहुत सारे लोग चीन, यूएसए और दुबई में बैठे लोग हैं जो कि उन लोगों से संपर्क करते थे और इस ठगी को अंजाम देते थे। विवेक दीक्षित संवाददाता हमारे साथ लाइव जुड़ गए हैं और ज्यादा जानकारी के लिए। विवेक, ये अरबों की ठगी यहाँ पर की गई है जो कि एक कॉल सेंटर के जरिए सिर्फ।
बिल्कुल, ये नोएडा पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है। नोएडा पुलिस ने अंतर्राष्ट्रीय कॉल सेंटर का जो खुलासा किया है, क्योंकि इसका भंडाफोड़ किया है, कई सालों से ये लोगों के साथ ठगी करते थे। यहाँ के साथ साथ जो विदेशी नागरिक थे उनको, उनके साथ भी ठगी करते थे, जिनके साथ पुलिस को सूचना मिली। कई कई महीनों से इनके ऊपर रैकी की जा रही थी और इस कॉल सेंटर पर नजर रखी जा रही थी। उसके बाद कहीं ना कहीं इनकी गिरफ्तारी हो पाई है। हालांकि आपको बता दें, जिसमें से छियालीस पुरुष इसमें गिरफ्तार किए गए हैं, अड़तीस महिलाएं गिरफ्तार की गई हैं और डेढ़ सौ कंप्यूटर डेढ़ सौ कंप्यूटर को जो उपकरण है जिससे यूज करते हैं, जिससे लोगों को फंसाने का प्रयास करते थे, उनको इनसे रिकवर कर लिया गया है और साथ में ही 20 लाख रुपए कैश की बरामदगी भी हुई है।
जी।
कुछ ही देर में ये इंदिरा गांधी कला केंद्र है, क्योंकि जो अगर हम बात करें नोएडा की, नोएडा में थाने इतने बड़े नहीं है कि अस्सी लोगों को रखा जा सके, तो कहीं ना कहीं इंदिरा गांधी कला केंद्र में यहाँ पर पीसी की जाएगी और यहीं लोगों को रखा गया है। और सबसे बड़ी बात यह है, कुछ ही देर में यहाँ पर कमिश्नर पहुंचेंगे, उसके बाद प्रेस वार्ता की शुरुआत की जाएगी। और सबसे बड़ी चीज़ है, इनके तार कहाँ कहाँ जुड़े हुए थे काजल, उसका भी प्रयास किया जाएगा पता लगाने का। और सबसे लगातार क्योंकि पुलिस जांच में जुटी हुई है, क्योंकि जिस तरीके से अस्सी लोगों का पूरा एक गैंग पकड़ा गया है, कहीं ना कहीं लाखों लोगों की, लाखों रुपए की इन्होंने ठगी की है, कई करोड़ रुपए का इन्होंने लोगों को चूना लगाया है, तो कहीं ना कहीं उसको लेकर पुलिस जांच भी कर रही है। काजल।
विवेक, चीन, यूएसए समेत कई देश हैं जहां से इन लोगों के तार जुड़े हुए थे, ये खुलासा कहां से हुआ? क्या इन लोगों ने बताया इस बारे में?
बिल्कुल, मैं आपको बता दूं, कई महीनों से पुलिस इनकी रैकी कर रही थी, लगातार कहीं ना कहीं इनको पकड़ने का प्रयास चल रहा था। पहले से ही सूचना आ चुकी थी कि ये ऐसा कॉल सेंटर चल रहा है जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर काम कर रहा है और कहीं ना कहीं जो बाहर के लोग हैं, बाहर के नागरिकों को भी ये अपना शिकार बनाते थे। और अगर हम बात करें इंडिया की, तो इंडिया के भी लोगों को ना अपना शिकार बनाते थे। और सबसे बड़ी बात यह है कि अगर ये पैसे लेते थे तो क्रिप्टो करेंसी के नाम पर पैसा लेते थे और गिफ्ट कार के नाम पर पैसा लेते थे। तो कहीं ना कहीं जो पूरा मामला चल रहा था, क्योंकि विदेश में, क्योंकि अगर ये कॉल सेंटर हिंदुस्तान में चल रहा था, क्योंकि सबसे बड़ी बात यह है कि नोएडा के अंदर अस्सी लोग इस पर काम कर रहे थे और किस तरीके से लोगों को ठगी कर रहे थे, तो कहीं ना कहीं विदेशी, जो विदेश में भी हो सकता है कि इनके लोग मौजूद हों, क्योंकि लगातार कहीं ना कहीं पुलिस इस बात की भी जांच करने का प्रयास कर रही है। आखिर में विदेश में इनकी मदद कौन करता था और किस तरीके से ये ठगी करते थे, उसका पूरा प्रयास किया जा रहा है और पुलिस जाँच भी कर रही है। काजल,
क्या उन लोगों से भी पूछताछ की जा रही है जो युवक और युवतियों को पकड़ा गया है?
बिल्कुल, लगातार उनसे पूछताछ की जा रही है। कल रात से ही लगातार पूछताछ कर रही है, कमिश्नर भी लगातार पूछताछ में लगी हुई है, क्योंकि अगर एडिशनल कमिश्नर की बात करें शक्ति सिंह की, तो वो भी वो लगातार कहीं ना कहीं लोगों से बात कर रहे हैं जो इसमें आरोपी पकड़े गए हैं, तो उनसे, क्योंकि जिस तरीके से अस्सी लोगों का तार था जो, तो लगातार कहीं ना कहीं कई सालों से ये चल रहा था, तो उनसे बात करने का प्रयास किया जा रहा है। आखिर में इनके कॉन्टेक्ट कहाँ कहाँ आए हैं, उसको भी जाँच करने का पुलिस प्रयास कर रही है। काजल,
जो 80 लोग गिरफ्तार हुए हैं विवेक, कहाँ के वो लोग रहने वाले हैं, इस बारे में कुछ पता चल पा रहा है? जो युवक और युवती इसमें काम किया करते थे, इनके बारे में क्या जानकारी?
बिल्कुल, मैं आपको बता दूं क्योंकि जो इसमें से गिरफ्तारी हुई है, क्योंकि 46 पुरुष गिरफ्तार किए गए हैं और 38 महिलाएं गिरफ्तार की गई हैं।
हम्म हम्म
ये इनकी अगर बात की जाए तो कई लोग उत्तर प्रदेश से भी हैं, कुछ बिहार से भी हैं, कुछ uttarakhand के भी लोग हैं और इसमें से सुनने में आ रहा है कि कुछ बाहर के लोग भी इसमें शामिल हैं।
हम्म
हालांकि अभी पुलिस ने इस चीज़ का खुलासा नहीं किया है क्योंकि अभी कुछ ही देर में यहाँ प्रेस वार्ता प्रेस वार्ता की जाएगी। कमिश्नर यहाँ पे लक्ष्मी सिंह मौजूद रहेंगी प्रेस वार्ता में और उसके बाद खुलासा किया जाएगा ये लोग कहाँ कहाँ से थे।
जी
हालांकि इतनी सूचना दे दी गई है उत्तर प्रदेश से और बिहार से और uttarakhand के कई राज्यों से, ऐसे जो इंडिया के जो कोने कोने से कहीं ना कहीं लोग जो काम करते थे यहाँ पर, जो नौकरी करने आते थे तो उनको नौकरी पर रखा जाता था और अच्छी खासी उनको रकम दी जाती थी, क्योंकि कॉल सेंटर में क्योंकि दिन रात चौबीस घंटे काम होता है तो अच्छी खासी रकम देकर इनको काम कराया जाता था। और ये बात कि इनकी क्योंकि सबसे बड़ा सवाल ये उठता है कि जिस समय ये काम करते थे, ठगी का काम करते थे, क्या लोगों को जानकारी थी कि जो स्टाफ इनके अंडर में काम करता था तो क्या वो जानता था कि इस तरीके से ये लोग ठगी कर रहे हैं? तो उसकी भी पूछताछ की जा रही है, कौन कौन लोग शामिल है, स्टाफ में कितने लोग शामिल है, स्टाफ में कितने लोगों को पता था कि किस तरीके से ठगी कर रहे हैं ये लोग और कहाँ कहाँ इन लोग के तार मजबूत है। क्योंकि ये डे नाइट, सुबह भी चलता था, रात को भी चलता था, डे नाइट चलता था, तो कहीं ना कहीं जो बड़ा कनेक्शन हो सकता है उसको भी पुलिस खंगालने में लगी हुई है। कुछ ही देर प्रेस वार्ता होगी, उसमें पूरा खुलासा कर दिया जाएगा कि आखिर कहाँ कहाँ से लोग इसमें जुड़े हुए थे और किस तरीके से ठगी करने का काम करते थे और कितनी, कितने पैसों की इन्होंने ठगी की थी, अब तक की कितना इन्होंने चूना लगाया है। जी
क्योंकि बहुत सारे लोग हैं विवेक, जैसा कि आप भी बता रहे हैं तकरीबन 80 लोग ये बताए जा रहे हैं। इतने सारे लोग अगर इसमें शामिल हैं तो बहुत समय से ये लोग शामिल होंगे। कब से ये लोग शामिल थे, इस बारे में कुछ जानकारी मिल पा रही है क्या? युवकों के बारे में भी और जो युवतियां थी उनके बारे में भी।
बिल्कुल, देखिए पूछताछ का जो दौर है वो लगातार चल रहा है, क्योंकि जितने भी आला अधिकारी हैं, पुलिस के जो जितने भी आला अधिकारी हैं, लगातार कहीं ना कहीं ये प्रयास कर रहे हैं कि कितने ये लोग कहाँ से आते थे और किस तरीके से प्रयास करते थे और इनको जिनको नौकरी दी जाती थी कि किस आधार आधार कार्ड इनसे लिया जाता था या फिर पैन कार्ड लिया जाता था, सैलरी किस माध्यम से दी जाती थी, सैलरी किस माध्यम से इन लोगों को।
जी बिल्कुल जी बिल्कुल विवेक, आप नजर बनाए रखिएगा और पुलिस की बहुत बड़ी सफलता है ये भंडाफोड़ किया गया है। अभी के लिए बहुत शुक्रिया आप।